हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल biovedics में। और आज हम लाए हैं आपके लिए एक और बेहद ज़रूरी वीडियो जिसमें हम बात करेंगे डायबिटीज़ टेस्ट से जुड़ी एक बेहद खास जानकारी की। जी हाँ, आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ऐसा कौन सा डायबिटीज़ का टेस्ट होता है जो आपको ये बताता है कि आपकी शुगर की जो दवाई चल रही है वो काम कर रही है या नहीं, यानी ऐसा कौन सा टेस्ट है जो ये बताता है कि आपकी डायबिटीज़ ठीक हो रही है या नहीं। तो आज दी जाने वाली जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो। और मैं आपको बताऊं कि वैसे तो डायबिटीज़ खान पान से जुड़ी बीमारी है और जो भी हम खाते हैं उसका सीधा असर कहीं ना कहीं हमारे ब्लड शुगर लेवल पर पड़ता है। लेकिन आप समझिए कि आप डायबिटीज़ में जो भी दवाई खा रहे हैं, चाहे वो एलोपैथिक दवाई हो या आयुर्वेदिक दवाई, वो ठीक से काम कर रही है या नहीं, इसका पता लगाने के लिए आपको डायबिटीज़ के दो बेहद ज़रूरी टेस्ट के रिज़ल्ट पर ध्यान देना चाहिए। और आज हम आपको इन्हीं टेस्ट के बारे में डिटेल में जानकारी देने वाले हैं। आप समझिए कि अगर आपको डायबिटीज़ है तो आप sugar control करने के लिए जो भी दवाई खा रहे हैं वो आपके मेटाबॉलिज्म पर सीधा प्रभाव डालती है और आपके इंसुलिन के प्रोडक्शन को भी बढ़ाती है। तो ऐसे में हमें ये कैसे पता चलेगा कि जिस काम के लिए हम दवाई खा रहे हैं वो काम हमारे शरीर में हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो इसके लिए दो टेस्ट हैं, एक का नाम है फास्टिंग शुगर टेस्ट और दूसरे का नाम है H B A one C test. तो फास्टिंग शुगर टेस्ट के बारे में तो सभी जानते हैं, और अगर आपका फास्टिंग शुगर लेवल कंट्रोल में आ रहा है या दवाई खाने से पहले के मुकाबले कम हुआ है तो आप समझिए कि दवाई काम कर रही है और आपको उसी दवाई को रेगुलर बेसिस पे सेवन करना चाहिए। साथ ही साथ डाइट को भी मैनेज करना चाहिए, क्योंकि केवल दवाई के भरोसे ना रहें और केवल आपको दिक्कत हो जाएगी। फिर बात करते हैं अगले टेस्ट की, तो यह है H B A one C test. और मैं आपको बताऊं कि आप खाने पीने में जो बदलाव करते हैं या आप जो भी दवाइयाँ खाते हैं उसका असर आपके शरीर पर धीरे धीरे होता है और धीरे धीरे होने वाले इस असर का पता लगाने के लिए आपको एक खास टेस्ट करवाना चाहिए और इस टेस्ट का नाम है H B A one C test. जी हाँ, डायबिटीज़ के मरीजों में ये टेस्ट हर तीन महीने के बाद होता है और अगर आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में नहीं रहता और आप इस शुगर को कंट्रोल में रखने के लिए कोई ना कोई दवाई भी खा रहे हैं तो ये टेस्ट आपके लिए बेहद ज़रूरी हो जाता है। आप जब हर तीसरे महीने इस टेस्ट को कराएंगे तो इससे आपके शरीर की मेटाबॉलिज्म के बारे में पता चलेगा और ये पता चलेगा कि आपका शरीर उन दवाइयों के प्रति जो आप खा रहे हैं कैसा रिस्पॉन्स कर रहा है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स है कि नेगेटिव रिस्पॉन्स है, यानी दवाई काम कर रही है या नहीं।
तो इन बातों को समझिए और डायबिटीज़ में हमेशा इन दोनों टेस्ट को रेगुलर बेसिस पे कराइए ताकि आपको ये पता चल सके कि जो भी ट्रीटमेंट आप ले रहे हैं वो प्रॉपर काम कर रहा है या नहीं। तो ध्यान दीजिए और आज के लिए इतना ही और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और आज दी गई जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमें लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब भी कीजिएगा।